हेलो एवरीवन, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि गर्मी का सीज़न है और फेस्टिवल भी स्टार्ट हो गए हैं, ऐसे में गर्मी में हमारे स्किन पे सन टैन, पिगमेंटेशन, चेहरा काला होना, स्वेटिंग की प्रॉब्लम होना आम बात है, जिसे हम चाह के भी ठीक नहीं कर पाते हैं। पर आज मैं एक ऐसा फेस पैक आपको बताने वाली हूँ जो आपके स्किन को ना सिर्फ ठीक करेगा बल्कि आपके सारे स्किन की प्रॉब्लम को ख़त्म करेगा। पिंपल्स, पिगमेंटेशन, डिस्कलरेशन, स्वेटिंग की प्रॉब्लम, एक्सेस ऑयल, मेकअप ना टिकना, ये सब कुछ ख़त्म करेगा। और इसके बाद आपका मेकअप भी लॉन्ग लास्टिंग टिकेगा आपके फेस पर। तो चलिए शुरू करते हैं, बट उससे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल बटन दबा लेना।
इसके लिए हमें चाहिए मुल्तानी मिट्टी। यहाँ पर मैंने मुल्तानी मिट्टी रॉक जो है उसको लिया था, इसको मैंने भिगो दिया 2 घंटे गुलाब जल के साथ। अभी गुलाब जल के साथ 2 घंटे भिगोने के बाद ये बहुत सॉफ्ट हो गया है। अब इसको मैं चम्मच से अच्छे से पेस्ट बनाऊंगी। आप चाहे तो कोई पाउडर मुल्तानी मिट्टी भी ले सकते हैं। अब यहाँ पे मैं इसको अच्छे से पेस्ट बना रही हूँ। जो गुठलियाँ हैं इसको ख़त्म कर देना है। अब इसमें मैं लूँगी एक टमाटर। टमाटर एक्चुअली बड़ा टमाटर है तो मैंने आधा ही लिया है और इसके जो जूस है उसको मैंने इसमें निचोड़ दिया। और ध्यान रखिएगा, साफ़ हाथों से अगर टमाटर यूज़ करोगे ना तो ये बचा हुआ टमाटर आप सब्ज़ी में भी डाल सकते हो, इसको फेंकना नहीं, टमाटर बहुत महंगे हैं। तो अब इसको मैं मिक्स करूँगी अच्छे से। मीन्स इस मुल्तानी मिट्टी में मैंने गुलाब जल रखा है और टमाटर रखा है और दो तीनों को अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। अभी क्या है कि ये जो पेस्ट मैंने बनाया है ये ऑयली स्किन के हिसाब से बनाया है। आप चाहें इसमें तो नींबू भी डाल सकते हैं, बट मैंने नींबू नहीं डाला। और अगर आपको ड्राई स्किन है तो उस हिसाब से आपको थोड़ा सा इसमें एलोवेरा जेल भी ऐड करना है। अभी मेरा फेस देखिए एकदम क्लीन है, मैं इसको फेस वॉश से वॉश करके आई हूँ, कोई मेकअप नहीं है, मैं आपको जस्ट दिखा रही हूँ। तो देख सकते हैं बिल्कुल मेकअप नहीं है। अब मैं इसे फटाफट अपने फेस पे लगाऊंगी। फेस पर हमेशा अपवर्ड डायरेक्शन में लगाना है, मीन्स ऊपर के साइड लगाना है ये पैक। कोई भी पैक हमेशा ऊपर के साइड ही लगाना चाहिए, नहीं तो ऐसे झुर्रियाँ आने की संभावना रहती है। मैंने इसमें मुल्तानी मिट्टी मिलाया है। मुल्तानी मिट्टी हमारे फेस के लिए बहुत अच्छी होती है। इससे हमारे फेस की कलर जो है वो फेयर होती है। हमारे स्किन के जो पिगमेंटेशन होते हैं, डिस्कलरेशन होती है, पिंपल्स होते हैं, वो सारी चीज़ें इससे ख़त्म हो जाती है। अगर इसको सही तरीके से यूज़ किया जाए तो हमारी सावली से सावली त्वचा भी गोरी हो सकती है।
इसमें हमने गुलाब जल मिलाया है। गुलाब जल हमारे स्किन के पीएच लेवल को इम्प्रूव करता है और हमारे स्किन उसे तरोताज़ा महसूस करती है। गुलाब जल का हमारे स्किन पे बहुत सारे फ़ायदे हैं और गुलाब जल हमारे स्किन के लिए बहुत बेनिफिशियल होती है। इसमें हमने टमाटर का जूस मिलाया है। तो टमाटर आप सभी को पता है कि नेचुरल ब्लीच होता है, उससे हमारे स्किन का कलर भी फेयर होता है और हमारा स्किन गोरा होता है। तो तीनों इंग्रेडिएंट्स बहुत ही अच्छे हैं, आप ज़रूर ट्राई करना। अभी मैंने इसको लगा लिया है। अब मैं इसे 80% सूखने दूँगी, यानी कि 15 से 20 मिनट सूखने दूँगी। और इसको अच्छे से सूखने के बाद बोलना नहीं है, ये ध्यान रखना है, इस टाइम में बोलना नहीं है, नहीं तो झुर्रियाँ आएंगी। अब ये 15 मिनट के बाद मैंने अपना हाथ थोड़ा गीला करके इस पैक को मसाज कर लिया है। मसाज इसलिए कर रही हूँ ताकि जो हमारे अंदर पैक का जो भी पार्टिकल्स जाते हैं वो सब इक्वल हो जाए और हमारा जो डिस्कलरेशन है फेस का वो ठीक हो जाए। अभी इसको 2 मिनट छोड़ के मैंने अपना फेस को वॉश कर लिया है। सिंपल पानी से वॉश करना है, आपको कोई फेस वॉश वगैरह यूज़ नहीं करना है, सोप तो बिल्कुल यूज़ नहीं करना है। और अभी आप मेरा लाइव रिज़ल्ट देख सकते हो कि मेरा फेस कैसा दिख रहा है। अभी मैंने आइस के टुकड़े लिए हैं। हमेशा फेस पैक लगाने के बाद आइस के टुकड़ों से अपने फेस की मसाज करनी चाहिए। इससे क्या होता है ना, आपकी जो स्किन है वो टाइट होती है और जो आपके रोम छिद्र हैं उस पर जो गंदगी होती है वो सब बाहर तो आ ही जाते हैं, प्लस वो स्किन को लूज़ होने से बचाता है। तो आइस क्यूब की मसाज बहुत ही अच्छी होती है। मैं इसे रोज़ करती हूँ 2 बार, आप अगर कर सकते हो तो 3 से 4 बार कीजिए, बहुत अच्छा होता है ये मसाज। एंड यहाँ पे मैं अच्छे से पूरा मसाज कर रही हूँ सर्कुलर मोशन में 2 मिनट। अभी मैंने इसको अच्छे से मसाज कर लिया। अभी मेरा फेस गीला हो गया है, मैं इसे अच्छे से थोड़ा सा डैप करके पोंछ रही हूँ, पानी सारा निकाल रही हूँ। और पानी निकालने के बाद आप जो भी मॉइस्चराइज़र लगाते हो अपने फेस पे, जो आपको सूट करता है, वो मॉइस्चराइज़र थोड़ा सा लगा लेना। उसके बाद देखना आपका निखार कितना अच्छा होगा। इसके बाद मैंने देखिए यहाँ पे एलोवेरा जेल यूज़ किया है, तो मैं एलोवेरा जेल ही ज़्यादातर लगाती हूँ, मुझे वही पसंद है। तो इसको मैंने जस्ट हाथ पे रब किया एंड पूरे स्किन पे लगा लिया। इसके बाद आप देखोगे कि आपकी स्किन कितनी स्मूथ सी हो गई है। इसमें तो वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो प्लीज़ लाइक किए बिना नहीं जाना, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करना। सब्सक्राइब के साथ बेल बटन भी ज़रूर दबाना ताकि मेरी न्यू अपडेट्स आपको मिल पाए। और फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.